हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर मैं सिद्धार्थ हाजिर हो गया हूं आपके सामने आपके अपने चैनल में Career Bhai में। दोस्तों बात आज हम करने वाले हैं कि विदाउट एक्सपीरियंस आपको जॉब कैसे मिल सकता है। तो जाहिर सी बात है, हर साल हमारे कॉलेजेस से बहुत सारे ग्रेजुएट्स बाहर निकलते हैं जिन्होंने कहीं पर पहले नौकरी नहीं की है, या कोई ऐसे भी प्रोफेशनल्स हो सकते हैं जो कि अब अपना करियर पाथ चेंज करना चाहते हैं, किसी और इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं जिसका उनको कोई एक्सपीरियंस नहीं है। तो कई बार ऐसा होता है कि आप रिजेक्ट हो जाते हैं, आपको ये कहा जाता है कि भाई अ, आपके पास जो है वो ज़रूरी एक्सपीरियंस नहीं है जिसकी वजह से हम आपको नहीं ले पाएंगे। असल में उसके पीछे बात ये होती है कि आप अपने आप को कन्विंसिंगली उनके सामने रख नहीं पाए हैं, आप अपने आप को एक एज अ ब्रांड के तौर पर उनके सामने नहीं रख पाए हैं, या मैं कहूँ कि एक कंप्लीट पैकेज के तौर पर नहीं रख पाए हैं जिससे कि वो इस बात को नज़रअंदाज कर सके कि आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, बल्कि आपके पास कुछ और क्वालिटीज़ है जो कि उनके कंपनी को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये प्रोजेक्ट करना, ये सामने वाले को एहसास इस बात का कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो। तो वो कैसे करना है, उसके लिए कौन सी चीज़ों को आपको अंडरलाइन करना पड़ेगा इंटरव्यू के दौरान, इसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया अब और इंतजार मत कीजिए, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे अव्वल बात तो इसमें यही है कि आपको इंटरव्यू के दौरान जो है वो कॉन्फिडेंस दिखाना है। जो आदमी सेल्फ कॉन्फिडेंट होता है, जिसके पास आत्मविश्वास होता है, वो आदमी कुछ भी कर सकता है। ऐसी एक कॉमन जो है वो धारणा है लोगों की कि भाई जो आदमी, अ, खुद के ऊपर भरोसा रखता है, जो कि सेल्फ कॉन्फिडेंट है, जिसके अंदर वो जज्बा है, एक जुनून है कुछ कर के, अ, कर दिखाने का, वो आदमी यहाँ पर ज़रूर कुछ ना कुछ कर सकता है। तो आपको कॉन्फिडेंस ज़रूर दिखाना है, भले ही वो काम करने का आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन आपको ये दिखाना पड़ेगा कि मुझे अपने आप पर भरोसा है और अगर मुझे उस काम के बारे में कुछ पता भी नहीं है तो मेरी सीखने की पूरी तैयारी है। उसको सीखने में मुझे जितनी मेहनत करनी पड़ेगी मैं वो सब करने के लिए तैयार हूँ और मैं वो सीख करके ही रहूँगा। इसके लिए जो है वो आप कुछ एग्जाम्पल्स का सहारा ले सकते हैं। अपने पास्ट लाइफ में कोई ऐसी चीज़ आपने की हो जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं आती थी, लेकिन आपने ठान लिया, आपने उस चीज़ को सीखा और फिर करके भी दिखाया। ऐसे एग्जाम्पल्स जो है वो अपने सेल्फ कॉन्फिडेंट को रिफ्लेक्ट करने में बहुत ही ज़्यादा काम में आते हैं। दूसरी चीज़ जो आपको यहाँ पर दिखानी पड़ेगी वो ये है कि भले ही आपको वो काम करने का एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन आपके पास कुछ ऐसी वैल्यूज़ हैं जो कि आप उस कंपनी के लिए ला सकते हैं। मे बी आप बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, तो अभी देखिए ये बहुत ज़्यादा क्लीशे है, लेकिन अगर आपके पास कोई, अ, बोलने के लिए पॉइंट नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, तो इन्हीं चीज़ों के ऊपर आपको आगे जाना पड़ेगा। आपको जो है वो ये जताना पड़ेगा कि मैं बहुत ज़्यादा मेहनती हूँ, मैं नई चीज़ें बड़े अच्छे तरीके से ग्रास्प कर लेता हूँ, मेरी ग्रास्पिंग पावर काफ़ी अच्छी है, बड़े तेज़ी से सीख जाता हूँ। इसी के साथ साथ जो है वो अगर मैं कोई चीज़ करने की ठान लेता हूँ तो मैं वो करके ही मानता हूँ। तो इसके बारे में भी आप बता सकते हैं। इसके अलावा आपने कोई दूसरा कोर्स किया है लेकिन उसके अंदर सीखा हुआ कोई ऐसा स्किल है जो कि आप इस जॉब में भी अप्लाई कर सकते हैं, तो आप उसके बारे में ज़रूर यहाँ पर लिख सकते हैं। मान लीजिए कि मैं एक राइटर की पोजीशन के लिए जा रहा हूँ, लेकिन मेरा राइटिंग से कोई वास्ता नहीं है, लेकिन मैं क्या कह सकता हूँ कि सर मैंने कहीं पर जो है वो एज अ टाइपिस्ट के तौर पर नौकरी की हुई थी, तो मेरा टाइपिंग स्पीड काफ़ी अच्छा है, तो मैं बहुत कम समय में आर्टिकल जो है वो बना करके दे सकता हूँ, या मेरी वोकैबुलरी बड़ी अच्छी है, मेरी इंग्लिश बड़ी अच्छी है, ये जो भी लैंग्वेज है। तो ये मैं एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ। आपको ये सोचना पड़ेगा कि आपकी ज़िंदगी में आपने क्या-क्या सीखा है जो कि आप इस जॉब के साथ जोड़ सकते हो। भले ही उसका डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, लेकिन कनेक्शन आप दिखा तो सकते हैं। तो इस तरीके से स्मार्टली आपको वो दिखाना पड़ेगा। हाँ, हालांकि आपको बिल्कुल ही कोई वास्ता नहीं है दो चीज़ों का, लेकिन फिर भी खींच खींच कर खींच खींच कर ज़बरदस्ती वास्ता जोड़ रहे हैं तो वो सामने वाले के पकड़ में आ जाएगा। आपको इस तरीके से बताना है जो कि एटलीस्ट यहाँ पर जो है वो बिलीवेबल हो कि हाँ भाई ये स्किल जो है वो इस जॉब से रिलेटेड नहीं है, लेकिन इसमें काम ज़रूर आ सकता है। हो सकता है कि कोई रिलेटेड स्किल नहीं हो, आपको फुटबॉल नहीं आता था, आपने फुटबॉल सीखा, आपने ये ठान लिया था कि कोई एक टूर्नामेंट है जो आपको जीतनी ही जीतनी है, लेकिन अभी उस जॉब के साथ उसका क्या संबंध है, तो कोई संबंध नहीं है, लेकिन जोड़ सकते हैं आप। कैसे कि भाई मैंने डिटर्मिनेशन रखा, मैंने कंटिन्यू इतने इतने दिनों तक उसकी ट्रेनिंग ली बाकायदा, मुझे कुछ भी नहीं आता था, फ्रॉम ज़ीरो फ्रॉम स्क्रैच मैंने सीखा और मैं उसमें एक्सपर्ट बना। बाद में मेरे सामने ये चुनौती थी कि मुझे वो टूर्नामेंट जो है वो जीतनी थी, तो मैंने उसके लिए प्लानिंग करना शुरू कर दिया कि किस तरीके से मैं कौन से कौन से मूव्स कर सकता हूँ, क्या कर सकता हूँ। उसके हिसाब से मैंने प्री प्लान किया सब कुछ और फिर उसको एग्जीक्यूट किया। अब ये सारी चीज़ें जॉब के मायने में आप कैसे बता सकते हैं कि जैसे मैंने फुटबॉल के गेम में प्री प्लानिंग की, उसके बाद एग्जीक्यूट किया, वैसे ही मैं बिजनेस स्ट्रैटेजीज को प्री प्लान कर सकता हूँ, बाद में उसको एग्जीक्यूट कर सकता हूँ, उसके लिए जितनी हो सके उतनी मेहनत कर सकता हूँ। तो ये चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। तो ये अगर आप स्ट्रांगली अपने पॉइंट सामने रखेंगे तो कोई भी कंपनी जो है वो इस चीज़ को नज़रअंदाज कर सकती है कि भले ही आपके पास Experience नहीं है, लेकिन ये इतना एंथुजियास्टिक आदमी है, ये इतना ज़्यादा जुनूनी आदमी है कि ये करके दिखा सकता है। हमारे लिए जो टारगेट्स अनअचीवेबल हमें लगते हैं वो टारगेट्स भी ये आदमी अचीव करके दिखा सकता है। तो इन जैसे पॉइंट से जो है वो आप सामने वाले को ये जता सकते हैं कि आप उस पोजीशन के लिए जो है वो बड़े अच्छे कैंडिडेट हैं। तो दोस्तों इस तरीके से जो है वो आपके पास अगर Experience नहीं भी है तो भी आप आपके नॉलेज के दम पर, अपने एक पॉजिटिव एटीट्यूड और बाकी क्वालिटीज़ के दम पर जो है वो आप ज़रूर यहाँ पर सक्सीड हो सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। जाते जाते एक प्रो टिप आपके लिए, यहाँ पर आपने ये सारी क्वालिटीज़ तो आप बता ही दी, लेकिन बाकी की जो कॉमन क्वालिटीज़ हैं उनको भी आप ज़रूर ज़ोरों शोरों से सामने रखें। जैसे कि आप इम्प्रॉम्प्टू है, आप काफ़ी ज़्यादा अटेंशन टू डिटेल देते हैं, आप समय के मामले में काफ़ी ज़्यादा पाबंद हैं यानी कि पंक्चुअल है, आप एक टीम प्लेयर हैं, इसके बारे में ज़रूर बात करते रहें। इसी के साथ साथ जो है वो आप ये भी कह सकते हैं कि maybe I am a perfectionist, जब तक काम मेरा परफेक्ट नहीं होता है, जब तक मैं उससे खुश नहीं हूँ, तब तक मैं उसको करना नहीं छोड़ता हूँ। तो इससे भी एक काफ़ी अच्छा एटीट्यूड सामने वाले को लग सकता है आपका। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। आपके कुछ सवाल हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर पूछ सकते हैं।